पंद्रह जुलाई के श्रोता में सबका स्वागत है। परमात्मा पिता कहते हैं कि त्रिकालदर्शी पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर मतलब कि भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल की सीट पर सेट हो हर कर्म करने वाले शक्तिशाली आत्मा भवा। जो बच्चे त्रिकालदर्शी की सीट पर सेट होकर हर समय हर कर्म करते हैं, वो जानते हैं कि बातें तो अनेक आनी हैं, होनी हैं, क्योंकि हम तिरसठ जन्म के जो हमने पाप किए हैं जिन जिन आत्माओं के साथ में, वो हो गया पास्ट। प्रेजेंट में उन बातों को, उन आत्माओं को फेस करना और फिर प्रेजेंट में ही डिसीजन बनाना ताकि अब फ्यूचर में उन आत्माओं के साथ में और कुछ हमारे हिसाब किताब ना रह जाएं, ताकि हमारा फ्यूचर और बेटर हो। तो इसको कहते हैं त्रिकालदर्शी। सिंपल टर्म्स में, और भी बहुत गहराई है इसमें, लेकिन बहुत सिंपल टर्म्स में इसको ऐसे कहते हैं त्रिकालदर्शी को। तो वो जानते हैं कि बातें तो अनेक आनी हैं, क्यों? तिरसठ जन्म जो किया है बातें आएंगी, होनी है, चाहे स्वयं द्वारा चाहे औरों द्वारा। हमारे अंदर भी हम, हमारे साथ में किसी ने बुरा किया तो हम भी किसी को कुछ बुरा कह सकते हैं, हम भी किसी को कुछ गलत कह सकते हैं या गलत उसको हम महसूस करा सकते हैं, जिसको परमात्मा कहते हैं कि विकर्म हो जाएगा, तुम ये मत करना, देहाभिमान में मत आना, आत्माभिमानी रहना। तो चाहे स्वयं द्वारा चाहे औरों द्वारा, मतलब औरों ने, औरों के साथ में हमने जो बुरा किया हो, या एक दिन पहले, दो दिन पहले, या हमारे एक सेकंड पहले हमने मूड ऑफ होकर के किसी को कुछ गलत कह दिया हो, वो वापस आएगा हमारे ऊपर। चाहे माया व प्रकृति द्वारा सब प्रकार से परिस्थितियां तो आएंगी। तो माया मतलब किसी ने हमारे साथ में पिछले जन्म में कुछ भी नहीं किया, हमने उस आत्मा के साथ में कुछ भी नहीं किया, पॉसिबल। अब क्योंकि कलयुग चल रहा है, हम आत्माओं में भी पांच विकार हैं डिफरेंट परसेंटेज में, जिनके पास में कंप्लीट ज्ञान नहीं है कि उनको पांच विकारों के ऊपर जीत पानी है, उनके अंदर है हंड्रेड परसेंट में, वो माया के कारण हमारे ऊपर प्रकोप डालते हैं। लेकिन उसमें ये इंपॉर्टेंट है कि हमारा उनके साथ में पिछले जन्म में कुछ हुआ नहीं है, बस अभी मिले हैं, इस जन्म में मिले हैं, मिले और उनके अंदर विकारों के कारण वो हमारे साथ में ऐसे बिहेव कर रहे हैं। पिछले जन्म में कुछ रिलेशनशिप नहीं उसमें। तो परमात्मा कहते हैं, चाहे माया व प्रकृति द्वारा, अब प्रकृति क्या होगी, हमारा शरीर भी प्रकृति का बना हुआ है और पांच तत्व है जो हो गए, फाइव एलिमेंट्स, अगर उनके द्वारा कुछ हो गया, चलते चलते ठोकर लग गई, चोट लग गई, गिर गए, कोई मशीनरी खराब हो गई, कोई चीज़ आपके ऊपर गिर गई, कुछ हो गया, चोट लग गई, प्रकृति द्वारा <clears throat> सब प्रकार से परिस्थितियां तो आएंगी। परमात्मा कहते हैं आनी ही हैं, इसलिए एक्सेप्टेंस बहुत इंपॉर्टेंट क्वालिटी है, जिसको दिव्य गुण कहते हैं कि स्वीकार्यता। ना आए मेरे साथ में इतना बुरा ना हो, मेरे साथ कोई गलत ना करे, नहीं, स्वीकार्यता कि ये हो सकता है, लेकिन स्वस्थिति शक्तिशाली है।
तो परिस्थिति परिस्थिति नहीं बोला परमात्मा ने, पर स्थिति मतलब पर मतलब परे के द्वारा, परे चीज, परे व्यक्ति, परे परे वातावरण के द्वारा आई हुई स्थिति, उसके आगे कुछ नहीं, कुछ भी नहीं है। स्वस्थिति, अब हमारी मेंटल स्टेट कैसी है, हमारी इमोशनल स्टेट कैसी है, हमारी स्पिरिचुअल स्टेट कैसी है। स्पिरिचुअल स्टेट अगर हाई है तो mental state, emotional state automatically ठीक है। कुछ भी नहीं है ये परिस्थितियाँ। फिर सिर्फ हर कर्म करने के पहले उसके आदि मध्य अंत तीनों काल चेक करो, उसमें आपको पता लगेगा क्यों आई है, अभी मुझे क्या करना है और इसका अंत मैं कैसा चाहता हूँ, ये अगर मैं इसमें कैसे रिएक्ट करूँ इस परिस्थिति से, मैं क्या बोलूँ, क्या सोचूँ, ताकि इस प्रेजेंट मोमेंट में, इस वर्तमान काल में मैं अपने भविष्य को रच रहा हूँ। तीनों काल चेक करके, समझ करके फिर कुछ भी करो तो शक्तिशाली बन परिस्थितियों को पार कर लेंगे। ये एक प्रकार से अपने आप को हल्का करने का तरीका है। नहीं तो हम अगर विकार करके, विकर्म करके, रिवेंज लेकर के, बदले लेकर के, भला बुरा कह करके और को ठीक करने के पीछे लग करके अगर हम अपना वर्तमान बिगाड़ देंगे तो हमारा फ्यूचर भी वैसा होगा, तो हमारा भारीपन नहीं जाएगा। अगर भारीपन नहीं गया तो परमात्मा के साथ में योग लगाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। omshanti.